पुलिस ने दुषकर्म के जूटे आरोपों में फसे बेकसूर वेक्टी को बचाया वेक्ती पर नाबालिक यूवती ने दुषकर्म का आरोप लगाये था। पुलिस ने जब इस मामले की गहराई से जाच की तब पता चला कि ये वेक्ती तो बेकसूर है। दोशी कोई और ही है युवती ने इस पर जूटा आरोप लगाये था ये मामला उधम सिंग नगर का है वो तो घटना वाले शुद्र के आसपास भी नहीं थे स्पी चंद्रशेकर घोड के ने बताया कि नाबालिक युवती से दोबारा पुछताच कर उसकी कॉल डिकेल निकाली के तो गुनहगार कोई और ही निकला युवती के परोस में रहने वाले युवक सुमित ने उसको बहला फुसला कर दुषकर्म की घटना को अंजाम दिया था स्पी चंद्रशेकर घोड के ने बताया कि चूंकि ये बेकसूर व्यक्ती युवती के घर के आसपास ही रहता था और इसके परिवार वालों से इसकी लड़ाई थी इसी वजह से युवती ने उस पर दुषकर्म का जूठा आरोप लगाया पुलिस ने सुमित को गिरफतार करके जेल भीज दिया है इसको हमने बहुत ही गंभिरता से लेते हुए इसमें गहनतापूर अगजाज की CCTV पुटेज और CDR के साथ-साथ काफी विटनेस स्टेटमेंट हमने इसमें लिए और इन सब विवेचना के बाद ये सामने आया कि इसमें जो वास्तवी कापरादी है वो कोई और है ना कि जो नामजद इसमें था अभिवत वो नहीं है और वास्तवी कापरादी कोई और है जो कि लड़की ने अपने बाद वाले जो बयान है उसमें भी इसका खुलासा किया है इसी खुलासे के अंतरगत हमने सुमित कुमार ये जो धाना भोजी पूरा बरेली का निवासी है इसा भी रफ्तार किया है मध्यप्रदेश की महिलाओं के आर्थिक सशक्ति करण के उद्धिश से समवेधन शिल मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चौहान द्वारा मुख्यमंत्री लारली बहना योजना का उपहार सभी पात्र महिलाओं को दिया गया है इसके तहद उन्हें प्रतिमाह एक हजार रुपे दिये जाएंगे ये राशी सीधे उनके बैंक खातों में पहुँचाई जाएगे योजना की प्रत्रिया बहसरल और निशुल को है योजना से जुड़ने के लिए बहनों को कहीं भटकने के आवश्यक्ता भी नहीं है दस जून को पहली किस्त बहनों के खाते में आजाएगी एक हजार रुपेया की पहली किस्त योजना से जुड़ी अधिक जानकारी हेलप लाइन नंबर 0752700800 एवं वेबसाइट cmladlibehna.mp.gov.in पर ब्राप्त की जा सकती है वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक मिशलेश हम करते हैं सट्यका अनवेशा दखल नियूज आपके हक्त में आप देख रहे हैं दखल नियूज